Hello and welcome to the latest episode of Car Sutra और आज हम बात करेंगे MG Hector BS6 Variants के बारे में और जानेंगे कि क्या ही कुछ बतला है BS6 Variants में MG Hector के So चल ये सीधी बात में बक्वास चलते हैं अपने पहले पॉइंट की तरफ जो की आता है डीजल एंजन के बारे में और इससे ये पता चलता है कि MG Hector अभी भी वही Fiat का 2.0L Multi Jet Diesel Engine यूज़ कर रहा है और ये बेसिकली वही एंजन है बस इसको BS6 के हिसाफ से ट्यून कर दिया गया है और इसके अंदर additional BS6 के लिए components लगा दिये गया है और जिसकी वजह से इसकी प्राइस हाइप हुई है तो चलते हैं और जानते हैं कि 4 हमारे पास variant आते हैं डीजेल एंजन के और चार ON बेसिक्सपर दीएस 4 में क्या क्या price डिफरेंस आये और अगर आंगे आप जाने चाहते हैं कि पेट्रोल वेरींट में क्या शाहरो रूपे की इंक्रीज देखी गई है BS6 वेरियंट में तो आप तो चारो वेरियंट जो है वो 25,000 पर महेंगे मिलेंगे अगर आप पेट्रोल वेरियंट की बात करते हैं और अगर आप बात करते हैं डीजल वेरियंट की तो हम one by one discuss करेंगे तो इस गाड़ी के चार वेरियंट चार अते हैं सबसे पहला वेरियंट जो है वो है style वेरियंट और style वेरियंट जो है वो BS4 में 13.41 लाक रूपीस का आता था एक शोरूरूम प्राइसिंग और अग अगर आप BS6 की प्राइसिंग की बारे में बात करें तो यह style वेरियंट BS6 प्राइसिंग में 13,88,000 रूपे यानि की 13,88,000 रुपीज का एक शोरूम प्राइस पर आपको पढ़ेगा तो 40,000 रुपीज का डिफरेंस आपको देखने को मिलेगा स्टाइल वेरिंट में और अगर आप इससे अगले वेरिंट की तरह चलते हैं जो कि यह सूपर वेरिंट जो है उसमें भी आपको 40,000 का डिफरेंस देखने को मिलेगा सूपर वेरिंट एक शोरूम प्राइस बीए सिक्स में आपको 14,88,000 रुपीज का पढ़ेगा जब कि यह बीए स्फोर में 14,48,000 रुपीज का पढ़ता था और अगर हम चलते हैं स्मार्ट वेरिंट की तरफ जो की सेकंड टॉप मॉडल है इस गाड़ी का तो आपको यहां पर 44,000 रुपीज का हाइक या फिर डिफरेंस देखने को मिलेगा तो बीए सिक्स गाड़ी आपको 44,000 रुपीज महंगी मिलेगी अगर आप स्मार्ट वेरिंट लेते हैं तो जो बीए सिक्स प्राइसिंग है वो है 16,32,000 जो बीए सिक्स प्राइसिंग और जो बीए स्फोर प्राइसिंग इसकी थी वो थी 15,88,000 एक्षो रूम और चलते हैं टॉप मॉडल एम जी हेक्टर का जो कि है शाप शाप मॉडल में आपको 44,000 का है देखने को मिलेगा अगर आप बीए सिक्स डीजल इंजिन की बात करते हैं तो जो बीए सिक्स डीजल शाप विरियंट अगर आप खरीदना चाहें तो यह आपको 17,72,000 रूपीज एक्षो रूम पड़ेगा जबकि बीए स्फोर आपको 17,28,000 रूपीज का एक्षो रूम पड़ता था तो यह डिफरेंसिस हैं बीए सिक्स और बीए स्फोर की करेंगा इसके अलावा इसके अंदर कोई major change नहीं है इसलिए MG hector ने बहुत ही silently B6 compliant hector को launch किया और कोई भी major difference के अलावा नहीं देखने को मिलता इस गाड़ी के अंदर अभी भी यह गाड़ी manual gearbox के साथ आती है कोई भी automatic variant आपको इसमें नहीं मिलता so thank you for watching this video hope you like this channel and subscribe make it a great day